नमस्ते। कान का बीमारी टेस्ट करने के लिए बहुत सारा टेस्ट है। इसमें सबसे कॉमन टेस्ट जो है वो है प्योर टोन audiometry. तो ये प्योर टोन audiometry के बारे में आज का वीडियो में देखेंगे। पहले नॉर्मल ये साउंड जो है नॉर्मल ब्रेन तक कैसे पहुँचता है ये देखेंगे पहले। इसका दो टाइप्स है। एक जो है, पहला जो है साउंड यहाँ से एंटर होके पहले आके ईयर ड्रम को वाइब्रेट करेगा। वाइब्रेट करके ये साउंड ये मिडिल ईयर से छोटा छोटा तीन बोन्स है, ये बोन्स के रास्ता सीधा इनर ईयर में जहाँ नर्व है उसके रास्ता सीधा ब्रेन पहुंचेगा। ये है एयर कंडक्शन। दूसरा जो है, ऐसा साउंड एनर्जी ऐसा नहीं आएगा, बोन के रास्ता आएगा, बोन के वाइब्रेशन के, ये बोन जो है उसके रास्ता सीधे आके मिडिल ईयर में एंटर होगा। मिडिल ईयर से उसके बाद इनर ईयर पहुंचेगा। वो हुआ बोन कंडक्शन। यानी कि एक नॉर्मल पर्सन में दो टाइप का हियरिंग का मैकेनिज्म है। हियरिंग नॉर्मल सुनने का दो मैकेनिज्म है, एक हेयर कंडक्ट एयर कंडक्शन, दूसरा जो है बोन कंडक्शन। मैं क्यों इसलिए ये बता रहा हूं, ये बाद में आपको पता चलेगा। अभी हम साउंड के बारे में, sound physics के बारे में एक छोटा सा मैं इंट्रोडक्शन दूंगा, वो इंपॉर्टेंट है वो ग्राफ पढ़ने के लिए। साउंड एनर्जी जो है सिर्फ एक वाइब्रेटिंग बॉडी से साउंड एनर्जी आ सकता है। अगर जो कुछ बॉडी वाइब्रेट नहीं कर रहा है, स्टेशनरी है, तो वो साउंड नहीं करेगा। तो जब वो वाइब्रेट, वो बॉडी वाइब्रेट करना शुरू होगा तो साउंड एनर्जी प्रोड्यूस होगा। और साउंड एनर्जी का बहुत सारा कैरेक्टर है, उसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट तीन कैरेक्टर है, वो देखेंगे। पहले वाला है पिच। आ, वो पिच जो है वो हर्ट्स में मेजर करते हैं। मैं आपको पिच क्या है बताता हूं। पिच मतलब एक सेकेंड में वो वो वाइब्रेटिंग बॉडी है वो कितना बार वाइब्रेट कर रहा है। समझो 10 बार वाइब्रेट कर रहा है, मतलब आठ, एट हर्ट्स। सपोज 250 टाइम्स वाइब्रेट कर रहा है एक सेकेंड में, मतलब 250 हर्ट्स। इसका इंपॉर्टेंस बताऊंगा। देखो, लेडीज में और बच्चों में ये वॉइस बॉक्स जो है उसके अंदर वोकल कॉर्ड्स होता है, तो ये वोकल कॉर्ड का मूवमेंट से साउंड प्रोडक्शन होता है। तो बच्चों में और लेडीज में ये वोकल कॉर्ड का लेंथ मेल से कम है। तो क्या होता है कि साउंड प्रोडक्शन के टाइम में उनका वाइब्रेशन, नंबर ऑफ वाइब्रेशन ज़्यादा है मेल से। तो जब इन वाइब्रेशन ज़्यादा है तो पिच बढ़ जाता है। तो डिफरेंस ये है कि जब बच्चे रोते हैं, नहीं तो लेडीज चिल्लाते हैं, उनका पिच हाई रहेगा, मतलब वो इरिटेबल साउंड रहेगा। मेल्स का साउंड है जो है वो लो पिच है। तो आ, बच्चों में और लेडीज़ में पिच हाई रहेगा। अभी सेकंड कैरेक्टर वो है लाउडनेस। कार में म्यूजिक सिस्टम है तो म्यूजिक सिस्टम में सपोज साउंड कम है तो हम क्या करेंगे, उसका वॉल्यूम बढ़ाएंगे, मतलब मतलब उसका लाउडनेस बढ़ा रहे हैं। तो लाउडनेस जो है डेसिबल्स में मेजर किया जाता है। सपोज मैं आपको आ, मैं मेरे बेटा को मैं बुला रहा हूँ, अनाउश, लाउडनेस बढ़ा रहा हूँ, अनाउश, तो लाउडनेस बढ़ गया। ये है लाउडनेस के बारे में। तो लाउडनेस को मेजर करने के लिए देखेंगे कैसे कैटेगराइज करेंगे। सपोज कंप्लीटली साइलेंट है तो वो हुआ जीरो डेसिबल। सपोज मैं विस्पर कर रहा हूं तो वो हुआ थर्टी डेसिबल। अब जो, अभी मैं जो नॉर्मल बात कर रहा हूं वो फोर्टी डेसिबल्स और motorbike sound 90 decibels, aeroplane sound 120 decibels. यह है कंपैरिजन, साउंड कंपैरिजन लेवल्स। तो आपको अभी पिच के बारे में पता चल गया, हर्ट्स में मेजर करते हैं, लाउडनेस के बारे में पता चल गया, वो डेसिबल्स में मेजर करते हैं। और थर्ड वन क्वालिटी। तो क्वालिटी के लिए मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ। सपोज मैं जब मैं हॉस्पिटल में काम कर रहा हूँ, घर से फ़ोन आ रहा है, मेरे बेटी मुझे फ़ोन कर रही है। जब वो फ़ोन वो बोलेगी हेलो बोलेगी, उतना काफ़ी है मेरे लिए कि पहचानने के लिए कि मेरी बेटी फ़ोन कर रही है। वो वो जो आवाज़ पहले वाला हेलो बोल रही है वो वो बेटी के साउंड के लिए स्पेसिफिक है, वो है वो पे, वो पर्सन का क्वालिटी। साउंड सुन के बिना बंदे को देखे हम बोल सकते हैं कौन उधर से आ रहा है, वो हुआ वो बंदे का क्वालिटी। तो साउंड का तीन कैरेक्टरिस्टिक हमने देख लिया, पिच, लाउडनेस एंड क्वालिटी। तो आ, जब ये प्योर टोन ऑडियोमेट्री करेंगे तो उसमें ये एक्स एक्सिस में पिच रहेगा, लेफ्ट साइड में लो पिच, राइट साइड में हाई पिच, और वाई एक्सिस में जो है उधर लाउडनेस रहेगा, ऊपर माइनस टेन से शुरू होगा, मैक्सिमम जो है वन ट्वेंटी। अभी हियरिंग लॉस हम कैटेगराइज करना चाहिए, डिवाइड करना चाहिए हियरिंग लॉस में या माइल्ड है कि कैसा है, माइल्ड है, मॉडरेट है, सीवियर है कि प्रोफाउंड है। तो पहले नॉर्मल हियरिंग, अगर जो ट्वेंटी के ऊपर है वो है नॉर्मल हियरिंग, तो ट्वेंटी से फोर्टी तक है माइल्ड हियरिंग लॉस, तो फोर्टी से फिफ्टी फाइव तक है तो मॉडरेट हियरिंग लॉस, फिफ्टी फाइव से सेवेंटी है moderate to severe hearing loss, seventy से नाइन्टी है तो सेवेंटी से तो सीवियर हियरिंग लॉस, और नाइन्टी के ऊपर जो भी है वो है प्रोफाउंड हियरिंग लॉस। अभी हम ये pure tone audiometry main topic discuss करेंगे। ये प्योर टोन ऑडियोमेट्री जो है सिर्फ पाँच साल से उम्र, एज पाँच साल से ऊपर, above five years of age ही कर सकते हैं। उसका रीजन जो है आपको थोड़ी देर में समझ आ जाएगा। तो इसमें ये टेस्ट करने से तीन फायदा है। एक, आ, क्या टाइप ऑफ हियरिंग लॉस पता चल सकता है, मतलब एयर कंडक्शन की बोन कंडक्शन, और कितना हियरिंग लॉस पता चल सकता है, mild, moderate, moderate to severe, severe और प्रोफाउंड, और उसका कारण क्या है ऐसा भी पता कर पता कर सकते हैं। अभी ये, ये कैसा करना है, इसमें ये है ऑडियोलॉजी रूम। ऑडियोलॉजी रूम के अंदर एक कैबिन रहेगा, साउंड प्रूफ कैबिन रहेगा। तो पेशेंट को ये साउंड प्रूफ रूम के अंदर बिठा के बाहर से इस मशीन के द्वारा एक साउंड दिया जाएगा। तो बाहर ये अगर जो ये डोर बंद हो गया टाइट से, तो बाहर से कुछ भी साउंड अंदर सुनाई नहीं देगा, सिर्फ जो साउंड हम मशीन से देते हैं सिर्फ वो ही सुना देगा। अभी ये जो टेक्नीशियन है तो ये पेशेंट में एयर कंडक्शन और बोन कंडक्शन दोनों टेस्ट करने वाली है और हाथ में एक गैजेट दे देगी और उसको समझाया जाएगा कि जब ये गैजेट कान में रख रहे हैं, जब इसमें साउंड सुनेंगे तो उस टाइम में प्रेस करना। तो वो टाइम में ये, ये गैजेट प्रेस करेगी तो बाहर बैठ के कंप्यूटर में मार्क किया जाएगा। ऐसा करते हैं प्योर टोन ऑडियोमेट्री। और ये प्योर टोन ऑडियोमेट्री करने के लिए तकरीबन 15 से 20 मिनट तक ये टेस्ट खत्म हो जाएगा। तब अभी ये टेक्नीशियन इधर है, मशीन ऑन कर दिया, स्टार्ट हुआ टेस्ट, तो ये प्रेस करने लगेगी। ऐसा एयर कंडक्शन और बोन कंडक्शन दोनों टेस्ट किया जाएगा। अभी नॉर्मल है, ये टेस्ट करने के बाद ऐसा एक रिजल्ट रिपोर्ट मिलेगा। ये रिपोर्ट जो है, ये पहले वाला रिपोर्ट ये नॉर्मल है, मतलब 20 डिग्रीज के ऊपर दोनों लाइन है, दोनों लाइन 20 डिग्री के ऊपर हुआ मतलब आपका हियरिंग नॉर्मल है। अगर जो एक लाइन नीचे वाला लाइन नीचे आ गया, जैसे कि ये सेकंड वाला में नीचे आ गया, मतलब एयर कंडक्टिव हियरिंग लॉस। पहले वाला मैं एक पिक्चर बताया था आपको, ये है कान का पिक्चर, ये मिडिल पार्ट है और ये इनर ईयर है, ये मिडिल ईयर है। अगर जो ये इनर ईयर में कुछ भी प्रॉब्लम है, ये बोन का सिस्टम में इंटैक्ट नहीं है, कुछ प्रॉब्लम है, तब आपको कंडक्टिव हियरिंग लॉस मिलेगा, ये टाइप का कर्व मिलेगा। अगर जो दोनों लाइन नीचे आ गए और ओवरलैप कर रहे हैं, जैसे कि इसमें ये हुआ सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस, मतलब इनर ईयर में सबसे अंदर के कान में नर्व जहां है, नर्व ठीक से कंडक्ट सिग्नल्स कंडक्ट नहीं कर रहा। अगर जो दोनों लाइन नीचे है और ओवरलैप नहीं, थोड़ा सा गैप है, जैसे कि इसमें है, ये हुआ मिक्सड हियरिंग लॉस। मिक्सड मतलब मिडिल ईयर में भी प्रॉब्लम है, साथ साथ में इनर ईयर में भी प्रॉब्लम है। दूसरा, अगर जो 2000 हर्ट्ज में ऐसा एक डिप हुआ, ये कंडीशन है ऑटोस्क्लेरोसिस, मतलब मिडिल ईयर में तीन बोन्स है, उसमें सबसे छोटा बोन है वो है स्टेपिस, तो स्टेपिस में कुछ प्रॉब्लम है, ये होता है ऑटोस्क्लेरोसिस में। नेक्स्ट, अगर जो 2000 में नहीं 4000 में डिप हो रहा है, मतलब ये बंदे को नॉइस इंड्यूस्ड हियरिंग लॉस है। अभी अगर जो सिर्फ लो फ्रीक्वेंसी में कंडक्टिव हियरिंग लॉस है, मतलब मिडिल ईयर में पानी जैसा एक्यूमुलेट हो रहा है, ये वो कंडीशन है ऑटाइटिस मीडिया विथ इफ्यूजन। तो इस ये टेस्ट के साथ साथ में टिम्पेनोमेट्री करना पड़ेगा। टिम्पेनोमेट्री में टाइप बी कर्व मिलेगा, इसमें से ये कंफर्म हो जाएगा कि मिडिल ईयर में फ्लूइड जैसा, पानी जैसा फ्लूइड जमा हुआ है। लास्ट, इसमें दोनों कर्व मिलके ओवरलैप करके लो फ्रीक्वेंसी से ऐसा स्लोप जैसा बन रहा है। यह है एज रिलेटेड हियरिंग लॉस, मतलब प्रेसबाइएक्यूसिस। 65, 60, 65 के एज से ज़्यादा जितना बॉडी चेंजेस होगा ऐसे कान में भी चेंजेस होगा, इस वजह से हियरिंग लॉस होता है, वो है एज रिलेटेड हियरिंग लॉस। अभी ये टेस्ट जो है इसका थोड़ा डिसएडवांटेजेस है। डिसएडवांटेज ये है कि ये टेस्ट पाँच साल बच्चे, पाँच साल उम्र के नीचे कर नहीं सकते, क्योंकि वो बच्चा कॉपरेट करने करेगा, उसको समझ में नहीं आएगा कब गैजेट प्रेस करना है। ऐसा ही साइकेट्रिक पेशेंट है तो उसको भी समझ में नहीं आएगा, इसलिए उनमें भी नहीं कर सकते। और मैलिंगरिंग पेशेंट मतलब बंदा जो झूठ बोल रहा है, क्यों झूठ बोलेगा? क्योंकि मेडिको लीगल कुछ फ़ायदा लेने के लिए। इसके लिए ऐसा मैलिंगरिंग करेगा तो ठीक से साउंड सुनेगा तो भी वो प्रेस नहीं करेगा, तो इस पेशेंट्स में भी ठीक से रिपोर्ट नहीं मिलेगा। मतलब ये टेस्ट मेनली पेशेंट डिपेंडेंट है, मतलब सब्जेक्टिव है, तो फुल कंप्लीटली पेशेंट डिपेंडेंट है ठीक से रिपोर्ट मिलने के लिए। तो ये हुआ प्योर टोन ऑडियोमेट्री के बारे में। शुक्रिया।